हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त Cold Cough और Fever के लिए home remedy लेकर आई हूँ। इसको लेने से आपको Cold Cough और Fever में Instant Relief मिलेगा। तो अगर आपको ज़ुकाम, बुखार, खांसी या बलगम है तो एक बार इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन के अंदर हम दो ग्लास पानी लेंगे और अब इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन Cold, Cough और चेस्ट कंजेशन में बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर हमने आधा चम्मच अजवाइन ले लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको हमने ग्रेट कर लिया है। अदरक किसी भी तरीके के इन्फेक्शन से फाइट करता है और Cold, Cough और Fever के लिए तो ये वरदान माना जाता है। तो यहाँ पर हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे आधा चम्मच दालचीनी। Cold और Cough की वजह से जो Fever आ जाता है उसके लिए दालचीनी बहुत अच्छी होती है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दो लौंग। सीने या छाती में जो बलगम जम जाता है उसको निकालने में लौंग बहुत हेल्पफुल होती है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं पाँच से सात तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्तों में बहुत सारी मेडिकल प्रॉपर्टीज़ होती है। तुलसी के पत्ते खांसी, जुकाम, बुखार को जड़ से ख़त्म कर देते हैं। किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो बॉडी में, सबके लिए बहुत ही अच्छी होती है तुलसी के पत्ते। नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक तेज पत्ता। तेज पत्ता के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो खांसी, जुकाम, बुखार में बहुत अच्छी रहती है। नेक्स्ट हम इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच काला नमक। काला नमक जो कि मैग्नीशियम, कैल्शियम और पोटेशियम से भरपूर होता है। बहुत सारे मिनरल इसमें होते हैं जो कि Cold, Cough और Fever में बहुत ही फ़ायदा करते हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं पाँच से सात काली मिर्च। काली मिर्च Cold या Cough में जब गला ख़राब हो जाता है तो उसको ठीक करने में या उसको क्योर करने में बहुत हेल्प करती है। काली मिर्च हमें फ्लू से बचाती है, तो हमने इसको ऐसे ही नहीं डाला है, थोड़ा सा क्रश करके डाला है। तो यहाँ पर हमने सारे इंग्रेडिएंट ऐड कर लिए हैं। अब हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी आधा नहीं रह जाता। यानी हमने दो ग्लास पानी डाला था, जब तक ये एक ग्लास नहीं रह जाता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी को हमने पका लिया है, काढ़े को हमने पका लिया है और ये लगभग आधा रह चुका है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और उसको छान लेते हैं। तो यहाँ पर ये खांसी, जुकाम, बुखार में Instant Relief देने वाला काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। जब भी आपको खांसी, जुकाम, बुखार हो, एक बार इस काढ़े को ज़रूर ट्राई करें और इसको एक बार में नहीं पीना है, दिन में दो बार इसको गरम-गरम सिप-सिप करते हुए पीना है। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना ना भूलें। Bye bye.